क्याप्टन सी टास्क में आगे क्या होने वाला है जैसे कि मैंने आपको अल्रेडी बता दिया थे कि पहला जो राउंड ने वो राखी सावन जी चुकी है तो आएए हम आपको बताने जारे कि सेकेंड राउंड में क्या होने वाला है कौन-कौन है टीम में तो सब्सक्राइब करते हैं मैं उरश्मी और अगर आप लोगों ने हमारे चाहिए को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजे ताकि आपको पेक बॉस की सारी चैट परड़ी बातों का अपडेट मिलता रहे हैं जैसे कि आप सब सेकेंड राउंड में कौन कोन जाएगा क्योंकि बेसिकली त्री राउंड होने वाले हैं और त्री राउंड में क्या होने वाला यानि कि अब हो रहा है सेकेंड राउंड जो कि हमें बिग बॉस के लाइफ फीड के अरुसार हमने देखा है कि अभी होने वाला है सेकेंड चार लोग जो डग की भूमी का निभाएंगे उनमें से सबसे पहले अभीनौ सेकेंड अली थर्ड है एजाज और फॉर्थ है मनु पंजाबी यह चार लोग जो है वो डग की भूमी का निभाएंगे जो को बिग बोस ने बहुत ही स्टाटेजी क्लिए सब ही जाए कि अभीनौ को कैप्टन बना सकता है बट इसमें अभी भी डाउट है और अभीनौ कैप्टन ना बने यह बहुत सारे लोग ट्राई करेंगे घर के अंदर अभी मैं आपको एक और चीज़ बताते हूं कि जो दाना फेकने वाला है वो भी कोई जो बिग बॉस ही डिसाइड कर स जो है वो क्या करेंगी क्योंकि वो एक तरह से तो मनौ और इजाज की टीम में है और संचाल कौन बना है तो मैं आपको बता दूब कि संचाल जो है वो राखी सावंत बनी है जो कि काफी नीट्रल खेलेगी लेट सी कि क्या होता है बट दाना जिसके एंड में सबसे ज्याद अबिनो कैप्टन बनेगा क्या अबिनो इस्टास का विनर बनेगा आपको क्या लगते क्योंकि जहां इकतफ एजाज है मनु है अली है और अबिनो है तो बिगवस ने बहुत प्री प्लान करके छोड़ा है वही पर राउंड थ्री के लिए उन्होंने छोड़ा है जैस्मीन रूबीना राहूल महाजन और राहूल वैद्या को यह चार्ड लोग जो है वो बच गया है जो कि अगला राउंड खेलेंगे अभी देखो क्या होता है घर के अंदर आपको क्या लगता है कि राकी सावन सबसे पहले तो राकी सावन क्या फेर संचालक निभाएगी फॉर्स इस वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा आझा हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलेगा और ऐसी ही अपडेट्स की सारी चिट पटेडी बातों का अब्डेट मलता रहे हम मिलेंगे अपने अगले वीडिए में अपने अगले अप्डेटो के साथ टेल्ट और डाल बाग बाई टेक केर